हेलो my dear student, तो कैसे हैं आप लोग। चलिए, आपने व्यक्तिगत श्रेणी में समांतर माध्य की गणना कैसे किया जाता है सीख लिया। आज की इस क्लास में मैं बताऊंगा कि खंडित श्रेणी में समांतर माध्य की गणना एक्चुअली में कैसे की जाए। खंडित श्रेणी का मतलब होता है एक ऐसी श्रेणी जहां पर केवल हमारे पास चर दे रखे होते हैं। चर का मतलब होता है हमारे पास इंफॉर्मेशन दिया हुआ होता रहता है, पद दे रखे होते हैं और साथ ही साथ उन पदों की आवृत्ति जिसको हम फ्रीक्वेंसी के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर खंडित श्रेणी में ध्यान रखिएगा, खंडित श्रेणी में समांतर माध्य को तीन विधियों से कैलकुलेट कर सकते हैं। मतलब यहाँ पर तीन प्रमुख विधियां हैं जिससे समांतर माध्य की गणना होती है। पहली विधि है प्रत्यक्ष विधि, दूसरी विधि है लघु विधि और तीसरी विधि है पद विचलन विधि। लेकिन ध्यान में रखिएगा, पद विचलन विधि का प्रयोग वहीं पर किया जा सकता है जहां पर जो पद दे रखे उन पदों के बीच में एक समान अंतराल दिखाई पड़ता है, अदरवाइज हम पद विचलन विधि का प्रयोग वहां पर नहीं कर सकते। ठीक है, तो यहाँ पर हर एक विधि से मैं आपको आज सॉल्व करना बताऊंगा इजी वे में। बस आपको मेरे साथ बने रहना है और the economics guru को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके रखना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्रत्यक्ष विधि, जिसको इंग्लिश में डायरेक्ट मेथड बोलते हैं, जहां पर मीन निकालने का डायरेक्ट फार्मूला होता है कि मीन बराबर summation F x upon summation F, यानी कि जो भी हमारे पास आवृत्तियां और जो भी पद रखे इन दोनों को आपस में गुणा करेंगे, फिर जो है आवृत्तियों की कुल संख्या से उसको भाग कर देंगे। जैसा कि यहाँ पर क्वेश्चन दे रखा है, चर दे रखा है 20, 30, 40, 50, 60, 70 और 80, और हमारे पास ये आवृत्तियां भी दे रखी हूँ। इन आवृत्तियों के साथ चरों के साथ इनका यूज़ करते हुए हमें कैलकुलेट करना है क्या, समांतर माध्य। ठीक है, तो जब समांतर माध्य की गणना करेंगे उसको सबसे पहला काम हमारा ये होता है कि इसको टेबुलर फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया जाए। तो ये जैसे कि हमने चर यानी कि x को लिख लिया, ये हमारे पास आवृत्ति यानी कि फ्रीक्वेंसी हो गया। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे। अब निकालेंगे क्या चीज़, fx। ठीक है, क्या निकाला जाएगा यहाँ पर, fx। थोड़ा सा चमक नहीं रहा है उसको मैं, हाँ ठीक है। अब क्या करना है हमें, ये जो चीज़ें हैं fx यानी कि ये fx, f और x की आपस में हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। fx निकालेंगे तो ये हो गया f, f और x और ये हो गया f, इन दोनों की मल्टीप्लाई कर दो तो 20 और 27 इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे। तो 20 और 27 की अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें कितना मिलेगा, ये देखिए 7 दूनी 14, 2 दूनी 4 और 1 5, 540। और इसी तरह इन सबको आपस में क्या करेंगे, हम मल्टीप्लाई करेंगे तो 30 और 21 की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा आपका 630। 40 और 32 की मल्टीप्लाई करेंगे ये हो जाएगा 1280 और 50 और 18 की मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर आ जाएगा 960 और 14 की मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 840। अगर मल्टीप्लाई में कोई भी दिक्कत है कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर। 70 और 16 की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा 1120 और लास्ट में 80 और 10 की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा 800। हमें अकॉर्डिंग टू फार्मूला ये बताता है कि मीन बराबर होता है summation F x upon summation F। तो ये हो गया एफ, एफ का टोटल करेंगे तो समेशन एफ आ जाएगा, सबको टोटल करेंगे 7 और 1 8, 2 10, 10 8 18, 18 और 4 22, 22 और 6 28 का 8 हासिल 2, 2 2 4 5 6, 6 और 3 9 10 11 12 13, तो ये हो गया 138 समेशन एफ हो गया। अब एफ को टोटल करेंगे, एफ एक्स को, इन सबको अगर ऐड करते हैं तो हमें मिलेगा, सही से ऐड करेंगे 6110। मतलब साफ है कि समेशन एफ एक्स मिल गया 6110 और समेशन एफ मिल गया 138। अब यहाँ पर इसको कैलकुलेट करेंगे, मीन बराबर 6110 भागा 138, ठीक है। अब यहाँ पर 138 से 6110 को भाग करेंगे, ठीक है ना। अगर आप क्लास 10th और 11th के स्टूडेंट थे तो आपके लिए मैं बता दूं कैलकुलेटर अलाउ नहीं है, लेकिन अगर आप हायर स्टडीज़ में पढ़ने वाले हैं जैसे BA first year, BCom first year, then वहाँ पर कैलकुलेशन करने के लिए कैलकुलेटर अलाउ होता है। तो बेसिक आप अगर कैलकुलेटर अलाउ करते हैं तो दिक्कत नहीं है, लेकिन जिनके पास अलाउ नहीं होता है, जिनके पास परमिशन नहीं कैलकुलेटर यूज़ करने का, वो नॉर्मली क्या करेंगे, एक मैनुअल वे में 138 से 61110 को डिवाइड करेंगे। अगर इसको इससे डिवाइड करते हैं तो हमें आंसर मिलेगा 44.28 और यही हमारा मीन होगा। This is our answer, ठीक है। यहाँ पर ये पहला मेथड हो गया प्रत्यक्ष विधि से। इसी क्वेश्चन को मैं अब दूसरी विधि से सॉल्व करके बताऊंगा, यानी कि लघु रीति, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है शॉर्टकट मेथड, या फिर इसका दूसरा नाम है कल्पित माध्य विधि। और कल्पित माध्य विधि की हम करेंगे तो किस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पर नॉर्मली इसका जो फार्मूला होता है ध्यान में रखिएगा, मीन बराबर a plus summation F d x upon summation F। इसका मतलब होता है यहाँ पर जो ए है, इस ए को हम बोलते हैं हम कल्पित माध्य। कल्पित माध्य का मतलब होता है जो भी हमारे पास पद होते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये पद दे रखा है और ये आवर्ती है, तो ये जो पद दे रखा है इन पदों के बीच में से हमें एक को जो है मानना पड़ता है। कितने पद है, 1 2 3 4 5 6 7। तो इनके ठीक बीच का जो पद हो रहा है वो कौन सा है, 50 है। इसको हम ए मानेंगे, ये हमारा ए है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले सॉल्व करने के लिए ए मानने के बाद हमें निकालना है dx, क्योंकि dx निकलेगा तब इसको f से मल्टीप्लाई करेंगे। तो dx निकालने का सिंपल फार्मूला होता है, जो हमारे पास x n पद, उस पदों में से जो हमने कल्पित माध्य को माना a minus कर देंगे। इस फार्मूला का यूज़ करेंगे तो dx अब यहाँ पर निकालेंगे हम dx equal to x minus a। तो हमने a किसको माना 50, यानी कि यहाँ पर a equal to कितना हो गया 50। तो 20 में से 50 को माइनस कर देंगे, यहाँ आ जाएगा -30, 30 में से 50 को माइनस करेंगे -20, 40 में से 50 को माइनस करेंगे -10, 50 में से 50 माइनस आएगा 0। अब इसको माइनस करते चले जाएंगे 10 20 और 30, यहाँ तक हो गया। इसके जस्ट बाद हमारा दूसरा स्टेप होता है कि dx के बाद हम क्या निकालेंगे, f dx, मतलब f और dx को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो 27 और 30 वो भी माइनस का, अगर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा माइनस का 810। 21 और 20 को मल्टीप्लाई करेंगे हमें मिलेगा माइनस का 420। 32 और 10 को मल्टीप्लाई करेंगे हमें मिलेगा माइनस का 320 और इधर हो जाएगा 18 गुणा 0 यानी कि 0। 14 और 10 की मल्टीप्लाई करेंगे 110, 16 20 की मल्टीप्लाई करेंगे 320 और 10 और 3 की मल्टीप्लाई करेंगे ये हो गया 300। इतना होने के बाद क्योंकि हमें समेशन FDX चाहिए तो इन सबको ऐड करना है, लेकिन दिक्कत ये है यहाँ पर इतना माइनस का है और इतना प्लस का है, तो माइनस का अलग ऐड करेंगे और प्लस का अलग। तो माइनस का ऐड करेंगे 2 2 4 और 1 5 0, 8 4 12 और 3 कितना हो गया 15, तो ये हो गया माइनस का 1550 और यहाँ हो जाएगा 0, ठीक है ना। ये हो गया 4 2 6, ये हो गया 3 3 6 7, ये हो गया 760। That means minus का बड़ा है प्लस का छोटा है, प्लस माइनस माइनस। तो इसका मतलब ये हुआ हमारे पास जो FDX का टोटल आएगा, क्योंकि यहाँ पर हम लिखेंगे टोटल, तो ये जो टोटल है यानी कि कुल योग, तो टोटल जो आएगा वो हो जाएगा हमारे पास कितना, माइनस का 790। कैसे, 15 में से 6 गया 9, 14 में से 7 गया 7, माइनस का, और इधर समेशन एफ को टोटल करेंगे, पहले ही हमने टोटल कर रखा था, कितना आया था 138, ठीक है ना। अब इन वैल्यू को उठा के यहाँ लिखिए, that is a हमने लिख लिया, समेशन FDX आ गया कितना माइनस का 790 और समेशन एफ हमारे पास आए 138। अब इसको उठा के ऊपर वाले फार्मूले में सबको रख देना है, तो ये हो जाएगा मीन बराबर 50 प्लस माइनस का 790 डिवाइडेड बाई 138, ठीक है। और ये हो गया 138 से अब 790 को आपको डिवाइड करना है, और जो डिवाइड करेंगे तो प्लस माइनस माइनस का जाएगा। अगर 138 से आपने 790 को डिवाइड किया तो आपको मिलेगा 5.72, ठीक है ना, क्योंकि पूरा पूरा कटेगा नहीं, लपसम लपसम में आएगा। तो अब यहाँ पर 50 में से 5.72 को माइनस कर देना है। तो कैसे माइनस करेंगे, अगर नहीं दिक्कत होती है पॉइंट वाला माइनस करने में, तो ये पॉइंट के बाद 2 0 है तो यहाँ पर 2 डिजिट है, 2 0, इधर हो जाएगा 5.72, ये हो गया 8, 9 में से 7 गया 2, इधर बचेगा 9 में से 5 गया 4, ये हो गया यानी कि 44.28, ये आ गया आंसर। अब देखिए यहाँ पर जो आंसर आया और डायरेक्ट मेथड से जो आंसर आया बिल्कुल दोनों क्या है, सेम सेम है। That means हम सही रास्ते पे हैं, हमने क्वेश्चन को सही सॉल्व किया है। तो ये तो हो गया सेकंड मेथड। अब हमारे पास बचता है थर्ड मेथड। थर्ड मेथड को हम बोलते हैं पद विचलन रीति, इंग्लिश में बोलते हैं स्टेप डेविएशन मेथड। ध्यान में ये रखिएगा कि खंडित श्रेणी में पद विचलन विधि का प्रयोग वहीं पर कर सकते हैं जहां पर चरों के बीच में एक समान जो है क्या हो, गैप हो। यहाँ पर सबके बीच में कितने कितना का गैप है, 10-10 का है। तो यहाँ पर हम पद विचलन का बुद्ध, मान लो ये 20 दे रखा होता, ये 25, फिर ये 50, फिर ये जो है 55, फिर 54, इस तरह से दे रखा होता, तो यहाँ पर पद विचलन विधि का प्रयोग करना पॉसिबल नहीं है। अब पद विचलन विधि में क्या फार्मूला क्या है, यहाँ पर फार्मूला है मीन बराबर A plus summation F D dash X upon summation F multiply by I। तो यहाँ पर एक चीज़ चाहिए डी डैश एक्स, और इसको कैलकुलेट करने के लिए क्या किया जाता है, जो डेविएशन हमने निकाला है उसको आई से, आई का मतलब होता है क्लास इंटरवल, मतलब इनके बीच में कितने का गैप है। तो सबके बीच में 20 और 30 की कितने कितना गैप है, 10-10 का। तो यहाँ पर जो आई होगा एक्चुअली में वो कितना होगा, 10 होगा। ठीक है, समझ में आ गया। जब हमें आई मिल गया, अब हमें स्टेप टू स्टेप यहाँ तक जो है एफ के बाद हम निकालते हैं क्या चीज़, डी एक्स सेम वही है जैसे पहले किया था, that means x minus s। और डी एक्स निकालने के बाद सेकेंड स्टेप है एफ डी डैश एक्स, यानी कि डी को इंटरवल से डिवाइड करना है। ठीक है, सबसे पहले डी एक्स निकालिए। हमने 50 को माना ए, ये हमारा 50 ए है, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस की थी, बिल्कुल ठीक पहले वाला जैसा क्वेश्चन किया था, माइनस का 20, माइनस का 10, 0, 10, 20 और ये हो गया 30। ठीक है, अब यहाँ पर निकालेंगे डी एक्स। डी एक्स निकालने के आई कितना है 10, 10 से इन सबको डिवाइड करेंगे, 30 को 10 से डिवाइड करेंगे, माइनस का 3, माइनस का 2, माइनस का 1, 0, 1, 2 और ये हो गया 3।
ठीक है, यहाँ तक हो गया, बिल्कुल सिंपल वे में मैंने बताया है आपको। अब लास्ट स्टेप क्या करेंगे, जो एफ और ये डी डैश है, इन दोनों की गुणा करेंगे, इसकी नहीं, ये तो ऑलरेडी पहले मेथड। अब यहाँ पर एफ और डी डैश की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा एफ डी डैश एक्स, ठीक है ना। मल्टीप्लाई करो, 27 और -3 की मल्टीप्लाई गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा माइनस का 81, 21 और -2 की मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का 42, 32 और 21 माइनस का 32, ये हो गया 0, 14 एकम 14, 16 दूनी 32 और 10 दिया 30 हो गया। अब ये माइनस वाले को अलग ऐड कीजिए, प्लस वाले को अलग है, क्योंकि हमें चाहिए समेशन एफ डी एक्स। तो ये हो गया माइनस का 155 और ये हो गया प्लस का 76, प्लस माइनस माइनस 155 में से 76 माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा माइनस का 79, 79। और इधर एफ का टोटल हमें क्योंकि चाहिए, एफ का टोटल हमारे पास कितना दे रखा है 138, जो हमने ऑलरेडी कलेक्ट कर रखा है। ये होता है योग। सब कुछ आ गया हमारे पास, सबकी वैल्यू को रखो, आई हो गया 10, समेशन एफ हो गया 138, summation F D dash x equal to हो गया माइनस का 79, ठीक है, ये सब कुछ आ गया और ए है यहाँ पर 50। अब इन सब की वैल्यू को फार्मूले में रखेंगे, सबकी वैल्यू को फार्मूले रखेंगे। देखिए फार्मूला क्या है, दोबारा लिख देता हूँ, mean equal to A plus summation F D dash x upon summation F multiply by I. A हमने निकाला है 50, एफ डी डैश एक्स कितना हो गया माइनस का 79 अपॉन समेशन एफ कितना है 138 गुणा और आई कितना है 10। ये क्योंकि नॉर्मली 10 और 138 2 से कटता है, लेकिन झंझट ना करके हम क्या करेंगे, सबसे पहले माइनस को हटा दीजिए, प्लस माइनस माइनस 79 यानी कि 79 को 10 से गुणा कर दीजिए, कितना हो जाएगा 790 और 138। ये देखिए बिल्कुल ठीक वैसा ही बन गया जैसे इससे पहले वाले क्वेश्चन था। अब 138 से 790 को डिवाइड कर देना है। 138 से 790 को अगर हम डिवाइड करते हैं, भाग करते हैं, ठीक है ना, नॉर्मली आपको भाग करते हैं मैनुअल वे में 138 790, बट मैंने कैलकुलेटर से कर रखा है तो इसको इससे डिवाइड कर देंगे तो हमें मिलेगा 5.72। 50 में से 5.72 को भाग कर माइनस कर दो तो ये हो गया 44.28, ठीक है, ये हो गया हमारा आंसर। हमने देखा कि तीनों ही मेथड से हमारा सेम आंसर आ रहा है, ठीक है ना। समझ में आ गया तो ज़रूर बताइएगा, समझ में नहीं आया तो भी बताइए कि कहाँ पर समझ में आया, कौन सा पॉइंट आपको समझ में नहीं आ रहा है, कहाँ पर आपको दिक्कत आ रही है। बेझिझक आपके लिए हर पल मैं तैयार हूँ, बस आपका कमेंट की देरी है, कमेंट करके डाउट लिखिए, मैं उसको डाउट को सॉल्व करूँगा। बस इतना ध्यान रखिएगा। समझ में आ गया तो लाइक जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और हाँ, the economics guru को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you and bye.